असलाम उलेकूम। उम्मीद करती हूं। आपकी दुआ से हम भी खैरियत से हैं। जल्दी से मेरा चानल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। जी तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूं। अर्वी गोश की रेसिपी। अर्वी गोश बहुत ही मज़े का वनता है। और हमारा तो अल्टाइम्स प्रिविट है। और आपको पता है अर्वी सीजन में आती है। तो अब मैं फर्स टाइम ही बना रही हूं इस सीजन में। अल्वी गोश आप जो आपका दिल चाएं चिकन, मठन, बीव जिसमें आपका दिल चाहें आप बना सकते हैं। आदा किलो गोश ले लीजेगा। आदा किलो भी लिए है। गोश लें। जह हली मिर्चे नहीं है। मसालों में जो जो मैने चीजे ली है। एक चमचा हल्दी पॉरर लिया है, देर चम्चा रेड चिली पॉरर लिया है, धनिया पॉरर लिया है, एक चम्चा हजबे जायता नमक लिया है, लसन अधर पेच के दो चम्चे लिया है, मैंने एक प्याली दही लिया है, और आधी प्याली मैंने फ्राइड प्याज लिया है, जो में फ्राइड अज एक स्वाव गुछी साहरें, अप्सेल हराते हमाट के तेल च्थाने सुललई सेफली हरें, इसलों हराएं पलाएं शालते हूं रहा ज मज circled जाना हरें, जानाम सेफ़ शामिल करने के बांने कहा पैस करा तेल और खुछ आंगे सेखलें का खुछा करें जालों। गोई ने अच्छह मैं अच्छन अच्राइः न जया अच्राइब शुञाद करने हिंते हैं शुरा लाक शुञाले गोई मशाली में जिलाज में में अच्छ कर दीज है कि आचças टूप निलीक सावित नगीवी खाते गरम मसाला वह भी पीसावा खा लेतने हैं पता ही नहीं चलता हूं को और साबुत आ जाता है तो प्रेट के साइटों पे जमाई होता रहता है इसलिए चले तो यह देखें दाना बन गया है चलें अर नमक क Assessment इसलिए के करना बॉष स्यूद्गा ला मैंने दाना मैं इसको चले मोने नमक बिए करेंगे यह मैंने कर दिया है अब मैं इसको नॉर्मल फ्लेम पर ना जादा लो ना जादा हाई मीडियम फ्लेम पर मैं इसको कैप कर दूंगी ताके गोश हमारा अच्छे से गल जाए ठीक है जी तो यह हमारा अच्छे खोश दूंगी है चेक करते गल है कि अश्याए नहीं दूंगर को के अच्छे आप दूंगें आप सामिल ने डोली है आपको पते है अर्विया एसे डारक नहीं दोते है आपको पते हैं जाए दा रूल नहीं होते जब आप चिल्का उताड़ लिए कि पहले पाने में बिगो के दो लिए ओच्छे से और अगर आप चाहें तो अब लॉप्स पहन के या रात अच्छे से साफ कर लिजएगा उसके बाद दोने के बाद ताकि आपके हाथ में खारिश ना हो अब में इसके अंदर शाब गल अब मैंने इसके अंदर शामिल कर लिए इतना पानी है अभी इसमें कि इसी में गल जाएंगी आपस कपकर दूंगी इसको ताकर यह अच्छे से गल जा उसके बाद हम देखेंगे इसको जी तो हम चेक तरेंगे हमाई तरें किस सब्सक्ता गल चुकी है जीर हमारी अलमिया जो इंदेखें बितकुल गल चुकी है अब इसे स्टेज पे हम हजमेचे डालेंगे और चूला बरेंगे हलका थोड़ा बिना कटके हम इसमें हजमेचे डालेंगे परी मिर्चों का जायका बहुत अच्छा आता है इसलिए और विया टूप चेंगे इसले में थोड़ा का चमचा इसका चलाओगी अच्छा ये देखें मैंने ये पेस बना के रख लिया है अब हम इसमें पेस चालेंगे अब ये दाल द्री हूं इसमें तरह से तरह से इसमें देखें पीछे से चमचा चलाती रहूंगी क्यूंके अलिया टूप जएंगी वरना बस साइट साइट से हमें गुमाना है अब देखकें कलर देखें कितना अच्छा आया है बस अब हम इसको थोड़ी देर पकाएंगे देखें ताकर तार उपर आए इसका गोश भी गर जाएं अज़िया भी गर रही है चीत आप देखें इसका तार उपर आने लगा है अब में शूर्बा डाल वी यूँ नीं ग्रेवी आपको जितनी करनी हो आप कर सकते हो आप अब पतला खाते हो तो पतला कर लो गाड़ा खाते हो आप खोड़ी ग्रेवी जार की रखो बस यह मैं थोड़ी देर पकाऊंगी इसको सी तरा से पांच मिंट भी नहीं पकाऊंगी दो मिंट में इसका तार जोए वर्चिज ओपर आजएगा इस स्टेज पे मैं गरम मसाला डालेंगी इसके ओपर एक चंची के करी मैंनेस पे डाल काया इसके को बड़ भी चंची को दोःक बादा दो कि दूपे रख दूंगी जी तो देखें कितने याएप यह तौपर आकिया अब यह च्टन है जैकर दो दूटकर रिख दूंगी जी तो रादन है अर्वी गोष की रेसिपी पसंद आए ज़रू ट्राइ कीजिए बहुत एच्छी रेसिपी है और बहुत मजे का बनता है और यह देखें प्यास यह झाल आपको बताया था कि हमाने यह प्यास बहुत खाए जाते है लेगोष के साथ वह यह झाल तो आप ज़रू कर दो को